डेट है आज 17 जून 2022। ये सब टॉपिक कंप्लीट करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है AZAN इनिशिएटिव, ये Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। Aapki Zameen Aapki Nigrani, ये इनिशिएटिव जम्मू कश्मीर ने चलाया है। इसका टारगेट है कि लैंड रिकॉर्ड का मेंटेनेंस करना डिजिटली प्लेटफॉर्म पे, और इसकी वजह से ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज होगी, इन्हेंस होगी। ये जो AZAN इनिशिएटिव है, जितना भी लैंड रिकॉर्ड है, जितने भी जिसके नाम पे ज़मीन है जम्मू कश्मीर में, वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे होगी और कोई भी आदमी बिना किसी ऑफिसर के पास जाके कोई भी सिटीजन जम्मू कश्मीर का वो एक्सेस कर सकता है इन्फॉर्मेशन अपनी लैंड के बारे में। ये पोर्टल का नाम दिया है land records dot J K dot G O V dot in पे जाके वो देख सकता है, अपनी लैंड की इन्फॉर्मेशन ले सकता है। पूरे ऑल इंडिया लेवल पे भी ऐसा प्रोग्राम चला रखा है इंडियन गवर्नमेंट ने, digital India land records modernisation programme. ये पूरे इंडिया में जितने भी लैंड है, भूमि है, किसी के नाम पे, उसको डिजिटल लेके आएंगे, यानी कि सारी इन्फॉर्मेशन ऑनलाइन अवेलेबल होगी ताकि कोई झगड़ा ना कर सके अपनी ज़मीन को लेके। आपने देखा होगा गांव में, शहरों में झगड़ा होता रहता है, किसी की ज़मीन है या किसी का खेत है, ये डिस्प्यूट होते रहते हैं, या किसी की ज़मीन को कोई दूसरा आदमी जो प्रॉपर्टी डीलर वगैरह होते हैं उनको बेच देते हैं। तो ये सब जो फ्रॉड वगैरह होते हैं, इनसे बचने के लिए ये डिजिटाइजेशन किया जा रहा है और इसी का पार्ट है digital India land records modernisation programme है, जो इसी का पार्ट जम्मू कश्मीर की AZAN प्रोग्राम है, इनिशिएटिव है। नेक्स्ट टॉपिक है Kranti Gatha. ये भी Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। ये एक Kranti Gatha म्यूजियम है, म्यूजियम, इसे बंकर एट राजभवन भी बोलते हैं। 2016 में ये डिस्कवर किया गया था। राजभवन या बंकर एट राजभवन म्यूजियम का ही नाम है और मुंबई में है, महाराष्ट्र में। 2016 में डिस्कवर किया गया था और यहाँ पे एक गैलरी बनाई गई है इंडियन रिवॉल्यूशनरीज के लिए, जो इंडियन क्रांतिकारी थे जिन्होंने आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी, क्रांतिकारी नेता, रिवॉल्यूशनरी लीडर, उनके लिए गैलरी बनाई गई है इस म्यूजियम में। ये देखिए इस तरह की गैलरी बनाई गई है और यहाँ पे क्रांतिकारी जो नेता थे उनके यहाँ पे इमेज लगेंगे और उनकी इंफॉर्मेशन वगैरह यहाँ पे लगाई जाएगी दीवार पे। 2016 में इसको डिस्कवर किया था। उस टाइम पे महाराष्ट्र के गवर्नर थे एन विद्यासागर राव। इससे पहले देखो फर्स्ट वर्ल्ड वार में, first world war, first world war से पहले इसको ब्रिटिश गवर्नमेंट यूज क्या करती थी। ब्रिटिश गवर्नमेंट इस बंकर को आर्म्स वगैरह, एम्यूनिशन वगैरह स्टोर करने के लिए रखा करती थी। आर्म्स मतलब हथियार, वीपन्स वगैरह रखने के लिए इसको यूज किया करती थी। इसमें 13 रूम है, डिफरेंट डिफरेंट सेल बने हुए हैं। एक cell store, gun cell, cartridge store, cell lift, central artillery room, workshop, इस तरह से इनमें गन्स वगैरह रखने के लिए, हथियार रखने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट यूज किया करती थी इस म्यूजियम को। नेक्स्ट टॉपिक है Kodava. Kodava ये भी सिर्फ Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। Kodava एक कम्युनिटी है, जाति है, कहाँ पे पाई जाती है बस इसका याद रखना है आपको। कर्नाटक की जो कोडागू डिस्ट्रिक्ट है, अंग्रेज लोग इसको कुर्ग बोला करते थे। कोडागू डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटक में, यहाँ पे ये Kodava कम्युनिटी के लोग रहते हैं। अभी रिसेंटली न्यूज में है। ये कम्युनिटी ऑफ वॉरियर भी कहा जाता है, योद्धा की कम्युनिटी। वेस्टर्न घाट के पास रहते हैं ये कर्नाटक में। ये इंडिया हमारा, ये वेस्टर्न घाट है, कर्नाटक से होते हुए गुजरता है। यहाँ से महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, ये जो प्लेस है यहाँ पे कर्नाटक में जो वेस्टर्न घाट है वहाँ पे रहती है। ये स्पोर्ट्स और आर्म फोर्सेस में अपना एक्सेल दिखाते हैं, यानी कि निपुण है आर्म फोर्सेस में और स्पोर्ट्स खेल वगैरह में। ये अभी फील्ड वगैरह कल्टीवेट करते हैं, यानी कि एग्रीकल्चर करते हैं, पशुपालन रख करते हैं, मेंटेनिंग कैटल, और आर्म वगैरह वार के लिए अपने पास रखते हैं, इसलिए ये कम्युनिटी जानी जाती है Kodava. नेक्स्ट टॉपिक है Supermoon. Supermoon मून की ही एक कंडीशन है। मून मतलब चंद्रमा। होता क्या है, ये सन है, ये अर्थ है, अर्थ के चारों ओर मतलब सन के चारों ओर अर्थ घूम रही है और अर्थ के चारों ओर मून घूम रहा है, ये मून है यानी कि चंद्रमा। मून जब सबसे क्लोजेस्ट होता है, सबसे पास होता है अर्थ के, उस पोजीशन को बोलते हैं पेरीजी, और जब सबसे दूर होता है मून उसको बोलते हैं अपोजी। तो जब पेरीजी पोजीशन होती है यानी कि चंद्रमा अर्थ के सबसे पास होता है नज़दीक, उस टाइम पे अगर फुल मून होता है, फुल मून, तो ये दोनों कंडीशन, दोनों कंडीशन ये एक साथ हो जाती हैं। जैसे मान लो अगर फुल मून भी है और पेरीजी कंडीशन है, यानी कि चंद्रमा अर्थ के बिल्कुल पास भी है, सबसे पास, और फुल मून भी है, यानी कि पूरा चंद्रमा दिखाई दे रहा है, उस टाइम पे होता क्या है, चंद्रमा है जो मून, वो कुछ ब्राइटर दिखाई देता है, कुछ चमकीला। नॉर्मल जो फुल मून होता है उससे ज़्यादा चमकीला दिखाई देता है और थोड़ा लार्ज दिखाई देता है, थोड़ा सा बड़ा, थोड़ा लार्ज दिखाई देगा, थोड़ा ब्राइटर दिखाई देगा। इस कंडीशन को ही बोलते हैं Supermoon, इसको बोलेंगे Supermoon. रेगुलर फुल मून होता है उससे थोड़ा ब्राइटर और लार्जर होता है ये Supermoon. और कब होता है, जब पेरीजी और फुल मून दोनों एक साथ होते हैं सेम टाइम पे। नेक्स्ट टॉपिक है LaMDA. ये भी सिर्फ Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है और Supermoon भी वो कंडीशन Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। LaMDA क्या है, गूगल का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ये याद रखना आपको। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है, ये समझ लो, जब मशीन ह्यूमन की तरह, ह्यूमन के दिमाग की तरह काम करने लगे अपने आप ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक तो अभी भी करती हैं, लेकिन इन्फॉर्मेशन देनी पड़ती है ना। लेकिन क्या होता है कि कंडीशन को देखते हुए, जैसे ह्यूमन ह्यूमन कंडीशन देखता है, मानव कंडीशन देखता है, उसकी तरह से डिसीजन ले लेता है। इसी तरह से मशीन में भी डिसीजन लेने की पावर आ जाए कंडीशन को देखते हुए, वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अभी इस पर बहुत ज़्यादा और डेवलप करने की ज़रूरत है, चल भी रहा है, और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही है LaMDA. गूगल ने कहा है ये artificial intelligence free flow conversation करने के लिए एंगेज है। और जिस तरह से आपने देखा होगा गूगल पे बहुत सारी ऐड भी आती हैं, आपने भी देखा होगा, आप बोल के कुछ चीज़ बोलते हो, बोल के गूगल पे सर्च करते हो, तो इस तरह से ये काम करता है LaMDA भी। Language model for dialogue application इसकी फुल फॉर्म है। तो बस इतना याद रखना, गूगल का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये। नेक्स्ट टॉपिक है BRICS meeting. ये Prelims और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है। ब्रिक्स आप जानते हो क्या है? जब ये बना था तो 2009 में बना था। 2009 में इसका नाम था BRIC, Brazil, Russia, India, China. बाद में एक कंट्री और जुड़ गया साउथ अफ्रीका, तो इसका नाम हो गया ब्रिक्स। अभी ब्रिक्स की मीटिंग हुई है जिसमें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं जो हमारे अजीत डोभाल जी, उन्होंने पार्टिसिपेट किया और ये मीटिंग वर्चुअल हुई है। वर्चुअल का मतलब है इंटरनेट के जरिए मीटिंग हुई है और चाइनीज एनएसए ने इसको होस्ट किया है। जितने भी ब्रिक्स के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं हर एक कंट्री के, सबने पार्टिसिपेट किया है। होस्ट किसने किया है? मेजबानी चाइना के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने। टारगेट क्या है इस मीटिंग का? पॉलिटिकल सिक्योरिटी कोऑपरेशन एक दूसरी कंट्री के बीच में लेके आना, जो ये पांच कंट्री मेंबर हैं ब्रिक्स के। इंडिया ने कौन कौन सी रिकमेंडेशन दी है, सिफारिश की है मीटिंग के दौरान? इंडिया ने कहा है कि टेररिज्म के रिगार्डिंग कोऑपरेशन करो, आतंकवाद को ख़त्म करने के लिए सहयोग करो। दूसरा ये कि जो आतंकवादी हैं, टेररिस्ट हैं, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को यूज करके आतंकवाद फैलाते हैं, इसका यूज रोका जाए, प्रिवेंट किया जाए, ताकि आतंकवादी ये टेक्नोलॉजी यूज ना कर सके, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी यानी कि मोबाइल वगैरह, इंटरनेट वगैरह यूज ना कर सके आतंकवाद फैलाने के लिए। अर्जेंट रिफॉर्म की ज़रूरत है मल्टीलेटरल सिस्टम में, ये भी इंडिया ने कहा। नेक्स्ट ये कहा कि रेजिलिएंट सप्लाई चेन की इंपॉर्टेंस को पहचानो। रेजिलिएंट सप्लाई चेन का मतलब कि अगर मान लो जैसे पेंडेमिक के दौरान बहुत सारी चीज़ों की कमी हो गई थी, तो सप्लाई चेन रेजिलिएंट हो, फ्लेक्सिबल हो। ब्रिक्स का एरिया ऑफ कोऑपरेशन कौन कौन सा है? देखो ब्रिक्स का जो टारगेट है वो ये है, एक तो इकोनॉमिक कोऑपरेशन करना है, यानी कि आर्थिक सहयोग करना है एक दूसरी कंट्री के बीच में, पीपल टू पीपल एक्सचेंज करना है, पॉलिटिकल एंड सिक्योरिटी कोऑपरेशन करना है। और इसी इसी टारगेट पे अभी ये मीटिंग हुई है जो ब्रिक्स की नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की मीटिंग हुई है।
कॉपरेशन मैकेनिज्म करना। ब्रिक्स ने एक न्यू डेवलपमेंट बैंक भी सेटअप कर रखा है, एक बैंक जिसका नाम है न्यू डेवलपमेंट बैंक या ब्रिक्स बैंक भी बोलते हैं इसको। इसका हेडक्वार्टर है संघई में, ये याद रखना, संघई कहाँ पे, चाइना में। कब बना था ये? 2014 में छठवीं मीटिंग हुई थी, छठवां समिट हुआ था, सिक्स्थ समिट ब्रिक्स का, फोर्टालेजा सिटी में। यहाँ पे एक घोषणा पत्र जारी किया जिसका नाम रख दिया है सिटी के नाम पे ही, फोर्टालेजा डिक्लेरेशन या फोर्टालेजा घोषणा पत्र। इसी के द्वारा न्यू डेवलपमेंट बैंक सेटअप किया। और इसमें देखो इक्वली सबकी हिस्सेदारी है और सभी के इक्वली राइट हैं, वोटिंग सिस्टम इक्वल है ब्रिक्स का, यानी कि हर एक कंट्री का, Brazil, Russia, India, China, South Africa का इक्वल वेटिंग है इसमें। ऐसा नहीं है जैसे वर्ल्ड बैंक या आईएमएफ में होता है जिसका शेयर ज़्यादा है, जिसने मनी ज़्यादा दी है उसका मतलब ज़्यादा वोटिंग का शेयर होगा, ऐसा नहीं है। इसमें इक्वली है और इक्वली फंक्शन करता है, लोन वगैरह देता है एक दूसरी कंट्री को कॉपरेशन बढ़ाने के लिए। यही टॉपिक थे आज के, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं अलग से, दो तीन टॉपिक, वो अगर टाइम मिला तो मैं आज ही बना दूंगा।